हेलो, मेरा नाम सचिन है और हम आपके साथ पढ़ने जा रहे हैं class 8 का चैप्टर नंबर 14, एक्सरसाइज 14 ए का क्वेश्चन नंबर 11 टू 15। ठीक है, आ जाओ भाई, देखते हैं कैसे सॉल्व होता है। तो solve the following equation, linear equation है, इसको हमें सॉल्व करना है। ठीक है, तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले वाला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, लिखा है three A minus one by five लिखा है और लिखा हुआ है A by five plus five by two by five. ठीक है, तो आप क्या करेंगे, इसको सबसे पहले इसको थोड़ा सिंपल टाइप का सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा थ्री ए बाई वन लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ना, और इसको हम लिख सकते हैं वन बाई फाइव पहले से ही है, और ये ए बाई फाइव है। अब ये क्या है, इसको हम लिख सकते हैं फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव टू ट्वेंटी सेवन। ठीक है, ट्वेंटी सेवन बाई फाइव। ठीक है, अब सॉल्व करना हो गया आसान। वेरिएबल वाले टर्म को एक साइड, कांस्टेंट वाले टर्म को एक साइड, मतलब नंबर वाले टर्म को एक साइड, अल्फाबेट वाले टर्म को एक साइड कर देते हैं। ठीक है, तो देखते हैं, तो थ्री ए बाई वन है, ठीक है, अल्फाबेट वाला टर्म है, ठीक है, और ये है अल्फाबेट, इसको जो है पॉजिटिव ए बाई फाइव है, लेफ्ट साइड में जाएगा नेगेटिव ए बाई फाइव हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया। अब देखते हैं, ये हो गया ट्वेंटी सेवन बाई फाइव। ठीक है, ट्वेंटी सेवन बाई फाइव। अब बचा क्या है, नेगेटिव वन बाई फाइव हो जाएगा राइट साइड में, पॉजिटिव वन बाई फाइव। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, इसको हम सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। ठीक है, तो सॉल्व करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन ए माइनस वन का मल्टीप्लाई ए के साथ वन फाइव ज़ा फाइव। ठीक है, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, और इसको क्या लिख सकते हैं, नीचे का बेस सेम है तो इसको एक बार लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन प्लस वन। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट होगा, फिफ्टीन ए में से ए सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टीन ए बाई फाइव। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन और वन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट बाई फाइव। ठीक है, अब क्या करें, अब क्या करें, इधर देखो, इधर फाइव और फाइव एक के जैसा है। ठीक है, तो अब हम करेंगे यहाँ fourteen A equal to twenty eight बच रहा है, तो हम क्या लिख सकते हैं, यही ना, fourteen A equal to twenty eight बच रहा है। अब कैसे सॉल्व होगा, हम लिख सकते हैं A equal to twenty eight by fourteen. ठीक है, तो फोर्टीन वन जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, मतलब कि A equal to two by one है ना, और इसका मतलब ए इक्वल टू टू। ठीक है, तो शायद ये आंसर दिया गया हो क्वेश्चन नंबर 11 में। ठीक है, देख लेते हैं क्या दिया गया है। फोर्टीन ए का क्वेश्चन नंबर 11 में दिया गया है, टू, ठीक है, आंसर यही दिया गया है, ठीक है। तो अब सॉल्व करते हैं नेक्स्ट वाला, ठीक है। तो ये सॉल्व हो गया और ये वाला क्वेश्चन एग्जैक्ट ऊपर वाले के जैसा है, सॉल्व कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ये भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो अब बारी आती है इसकी, इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को लिखा हुआ है four y plus two by five, है ना, और आगे लिखा है seven plus five y by thirteen, ठीक है। तो अब कैसे सॉल्व करेंगे इसको देखते हैं। तो यहाँ है फोर अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा four y plus four to ज़ा एट बाई फाइव, है ना। अब ये क्या हो गया है, सेवन को हम लिख सकते हैं seven by one plus five y by thirteen, है ना, ये हो गया है। अब अभी कुछ और करना बाकी है, ठीक है। इसको हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं फोर वाई बाई फाइव, है ना, और प्लस एट बाई फाइव लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि दोनों का बेस सेम है तो इसको एक बार फाइव तो लिखा जा सकता है और फोर वाई प्लस एट हम लिख सकते हैं इसको, है ना। समझ में आया होगा, seven by one plus five y by thirteen, है ना। चलिए अब सॉल्व करते हैं आगे। नंबर वाले टर्म को एक साइड और अल्फाबेट वाले टर्म को एक साइड, मतलब वेरिएबल को एक साइड, कांस्टेंट को एक साइड, ठीक है। तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। हम्म, फोर वाई बाई फाइव है तो इसको एक साइड रहने देते हैं, फोर वाई बाई फाइव, है ना। और यहाँ क्या पॉजिटिव वाला five y by thirteen, negative five y by thirteen हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं, सेवन बाई वन को यहीं रहने देते हैं और पॉजिटिव वाला एट बाई फाइव, नेगेटिव वाला एट बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब सॉल्व करते हैं आगे, है ना। तो क्या हो जाएगा, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू वाई, ठीक है, माइनस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव वाई, और ये फाइव थे, थे, तेरह पच्चे पैंसठ, ठीक है। और यहाँ क्या बच रहा है, यहाँ बचेगा फाइव सेवन जा थर्टी फाइव माइनस एट वन जा एट, ठीक है। अब बच रहा है वन फाइव जा फाइव, है ना। तो अब क्या कर सकते हैं इसको, क्या कर सकते हैं, ये बचेगा 52 में से 25 को सब्ट्रैक्ट करेंगे क्या बचेगा, 27 बचेगा, ये बचेगा। 12 में से 5 का 7 बचेगा, 5 में से आ, फोर में से टू गया टू बचेगा, ठीक है। अब वाई है ना सिक्सटी फाइव है ना। अब यहाँ क्या बचने वाला है, थर्टी फाइव में से एट सब्सट्रैक्ट होगा, क्या हो जाएगा, आठ छः चौदह, आठ सात पंद्रह, सेवन बचेगा या ट्वेंटी सेवन बचेगा, है ना, twenty seven three thirty thirty five, ठीक है, ये बचेगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे आगे, क्या हो जाएगा ये, आ, ये नीचे वाले से नीचे वाला कट जाएगा कि नहीं, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, है ना, ये हो जाएगा। अब यहाँ क्या बच रहा है, ट्वेंटी सेवन बाई वन बच रहा है, ट्वेंटी सेवन से ऊपर वाला ट्वेंटी सेवन सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, वाई बाई थर्टीन बच रहा है, तो इसका मतलब वाई इक्वल टू थर्टीन हम आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं शायद यही आंसर दिया गया हो, ठीक है। तो ये है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर, देखते हैं फोर्टीन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ना, तो थर्टीन का आंसर क्या आया हुआ है, थर्टीन ही आया हुआ है, ठीक है, सही, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वाला सॉल्व करते हैं, देख लीजिए आंसर, है ना। तो अब सॉल्व करते हैं नेक्स्ट वाला। तो ये वाला हम सॉल्व कर देते हैं, नीचे वाला एग्जैक्ट ऊपर वाले के जैसा है, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हम सॉल्व कर सकते हैं, ये आप सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं ऊपर वाला, क्या लिखा हुआ है, a plus five by six minus a plus one by nine equal to a plus three by four, ठीक है। अब लेंगे इसका एलसीएम, ठीक है। तो सिक्स और नाइन का एलसीएम क्या होता है, एटीन होता है, ठीक है। तो अब सिक्स थ्री जा एटीन, इसका मतलब थ्री का मल्टीप्लाई ए प्लस फाइव के साथ, ठीक है। नाइन टू जा एटीन, इसका मतलब यहाँ बीच में माइनस है, टू का मल्टीप्लाई ए प्लस वन के साथ, ठीक है। तो आगे क्या लिख सकते हैं, a plus three by four, ठीक है। तो अब सॉल्व करते हैं आगे, ठीक है। तो क्या है ये, <clears throat> ये है थ्री ए प्लस फिफ्टीन, ठीक है। अब यहाँ क्या बच रहा है, minus two a minus plus minus two, ठीक है। अब यहाँ बच रहा है एटीन, अब यहाँ बच रहा है a plus three by four, है ना, है ना। तो अब सॉल्व करते हैं इसको, ये क्या है, थ्री ए में से टू ए सब्ट्रैक्ट होगा, क्या बचेगा, सिर्फ ए बचेगा, ठीक है। थ्री में से टू सब्ट्रैक्ट होगा, वन बचेगा जो कि ए रहेगा, ठीक है। और माइनस प्लस वाला ही रहेगा, सिंबल प्लस वाला ही रहेगा। अब यहाँ फिफ्टीन में से टू सब्ट्रैक्ट होगा, यहाँ क्या बचेगा, थर्टीन। कौन सा सिंबल रहेगा, प्लस वाला सिंबल रहेगा, क्यों, क्योंकि बड़ा वाला नंबर फिफ्टीन है और छोटा वाला नंबर टू है, तो थर्टीन के प्लस वाला सिंबल बचा रहेगा, ये है, ठीक है। तो अब यहाँ बच रहा है a plus three by four, ठीक है। तो अब कैसे सॉल्व होगा, बीच में इक्वल है, क्रॉस मल्टीप्लाई तो हो सकता है, ठीक है। तो कर लेते हैं, फोर का मल्टीप्लाई ए प्लस थर्टीन के साथ, है ना, और एटीन का मल्टीप्लाई ए प्लस थ्री के साथ, ठीक है। तो अब सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाएगा फोर ए प्लस थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा eighteen A plus fifty four, ठीक है। तो अब देखते हैं आगे क्या होगा। फोर ए है ना, तो फोर ए को फोर ए रहने देते हैं। ये क्या है, एटीन है, एटीन ए है, कौन सा, पॉजिटिव वाला एटीन ए, अरे लेफ्ट साइड में जाएगा, नेगेटिव वाला एटीन ए हो जाएगा, यहाँ बच रहा है फिफ्टी फोर, या पॉजिटिव वाला फिफ्टी टू, नेगेटिव वाला फिफ्टी टू हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो अब क्या होगा, यहाँ बचेगा सिर्फ टू, फिफ्टी फोर में से फिफ्टी टू सब्सट्रैक्ट होगा, टू बचेगा। यहाँ क्या हो गया, आ, यहाँ बचेगा फोर्टीन बचेगा, फोर एटीन में से फोर गया, फोर्टीन बचेगा, फोर्टीन फोर एटीन होता है, और ए रहेगा, सिंबल कौन सा रहेगा, नेगेटिव वाला रहेगा, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ बचेगा, यहाँ बचेगा a equal to two, a equal to two by fourteen, ठीक है। और तो इसको क्या हो जाएगा, one by seven, two one the two, two seven the fourteen, और माइनस सिंबल वाला माइनस रहेगा, ठीक है। तो a equal to minus one by seven हो सकता है, यही आंसर आया हो, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या लिखा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर, तो minus one by seven answer आया है, ठीक है। तो अब आई मुद्दे की बात, बात समझ में आई हो तो वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। बाय।